जब से सीरिया की राजधानी में इरानी दूतावास पर हमला हुआ है तब से अटकले लगाई जा रहे हैं कि इरान इस दिन इसराइल से अपना बदला चुका सकता है दरसल इसराइल के खिलाफ प्रतिशोत की आग में जुलस रहे इरान के लिए हालिया हमला उसके मान सम्मान और प्रतिश्ठान पर बड़ी चोट की तरह है इरान ने इस हमले के पीछे इसराइल का हाथ मानते हुए कड़ी चितावनी भी दी है कि उसे नतीजे भुगतने के लिए तयार रहना चाहिए लेकिन इसराइल ने अभी तक इस हमले की जिम्मेदारी नहीं ली है हलाकि ऐसा दावा है कि इरानी दूतावास पर इसराइल नहीं हमला किया है अब इसराइली अखबार टाइमस ओफ इसराइल की खबर की माने तो इसराइली सेन अधिकारियों को उमीद है कि 12 अप्रेल के बाद सीरिया में इरान के वाड़े जिदूतावास पर हमले पर इरान की प्रतिक्रिया सामने आएगी माना जा रहा है कि इरान रमजान के पवित्र महीने के चलते फिलहाल शांत बैठा है मगर इसराईली सेना इस बाद से अच्छी तरह वाकिफ है कि इरान की ओर जवाबी कारवाई जल्द ही आ सकती है अब रमजान का महीना पूरा हो गया है ऐसे में अटकलों का बाजार भी बेहत कर्भ हो गया है बताय जा रहा है कि इसराईल ने इरान के संभावित हमले की तैयारी भी शुरू कर दी है मालूम हो कि दूतावास पर हमले के बाद से तिल मिलाए इरानी ने ता साफ शब्दों में धंकी दे चुके है कि हमले की जगए और तारीक हम तै करेंगे इसराइल को बरबाद करके रहेंगे इसराइल के मुपर तमाचा मार कर रहेंगे ऐसा अंदेशा जताया जा रहा है कि इरान के हमले में सैन ठिकानों या सामरिक महत्वर रखने वाली इमारतों या फिर रणनीती संपत्तियों को निशाना बनाया जा सकता है हालाक इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि इरान नागरिक स्थलों को भी निशाना बना कर इसराइल पर भैंग कर दबाओ बना सकता है साथ ही इरान से होने वाले सीधे हमले की संभावना को भी फिलहाल नजर अंदास करने के मूड में नहीं दिख रहा है इसराइली रक्षामंद्री योव गैलेंट ने कहा था कि इरान को लेकर पैदा होने वाले किसी भी संभावित हालात की प्रतिक्रिया के लिए तैयारी पूरी कर ली है अगर इरान ने अपनी धर्ति से हमला किया तो इसराइल इरानी सीमा में घुशकर जवाबी हमला करेगा गौर तलब है कि इसराइल की प्रतिक्रिया इरान के सर्वोचsexनेता अयातुल्ला अली खामने के खालिया चितावनी के बाद आई है जिसमें उन्होंने कहा था कि सीरिया की राजधानी में इरानी दूतावास की इमारत पर कथित रूप से हमला करके इसराइल को दंडित किया जाएगा दूतावास पर बंबारी करके इसराइल ने हमारे इलाके पर हमला किया है इसके अलावा इसराइली रक्षा मंत्री ने बताये कि इस युद्ध में हम पर एक से अधिक मोर्चों से अलग-अलग दिशाओं से हमला किया जा रहा है कोई भी दुश्मन जो हम पर हमला करने की कोशिश करेगा उसका सबसे पहले मजबूती से बचाफ किया जाएगा इसराइली प्रतिक्रिया बहुत प्रभावी बहुत शक्तिशाली होगी जिन चीजों से हम सालों से विशेशगिता हासिल कर रहे हैं उसमें से एक यह है कि दुश्मन को कभी पता नहीं चलता कि हम उसके लिए क्या हैरान कर देने वाला जवाब तयार कर रहे है इसराइल रक्षाबलो के प्रवक्ता रियर एड्मिरल डैनियल हगारी ने सीनन को बताया कि इसराइली सेना के आकड़ों की माने तो हमले में इरान के वाड़े जिदूतावास को नहीं बलकि एक आई आज जीसी सेन निसुविधा को निशाना बनाया था जिसके बारे में इसराइल का दावा था कि यह केवल एक नागरिक इमारत की रूप में छिपा हुआ था ऐसे में कहा जा सकता है कि आने वाला वक्त मिडिल इस्ट के भविश्य की तस्वीर तै करेगा